बिहार की राजनीति में जननायक के रूप में प्रसिद्ध कर्पूरी ठाकुर की आज सौवीं जयंती है और हाल ही में भारत सरकार की ओर से उन्हें भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। तो आज इस वीडियो में हम इन्हीं के बारे में विस्तार से चर्चा करने की कोशिश करेंगे, उनके जीवन पर बात करेंगे, उनके राजनीतिक जीवन पर बात करेंगे और अंत में भारत रत्न से जुड़ी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको समझने की भी कोशिश करेंगे। तो मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लेते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने न्यूज यानी कि खबर की बात की। खबर के बाद हम कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में जो तमाम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनकी लाइफ से जुड़े पॉइंट हो गए, उनकी पॉलिटिकल लाइफ से जुड़े पॉइंट हो गए, उन्होंने जो इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए उनसे उन पर बात करेंगे और भी तो तमाम चीजें हैं उन पर हम यहाँ पर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। इसके बाद भारत रत्न पर बात करेंगे, इससे जुड़े जो दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको समझने की कोशिश करेंगे और अंत में एक आपका प्रीलिम्स का सवाल भी होगा। वो सवाल जो है वो वीडियो पर ही आधारित है, तो अगर आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आसानी से उस सवाल के जवाब को ढूंढ सकते हैं। इसके अलावा ये जो पूरा टॉपिक है आपका जीएस पेपर वन से जुड़ा हुआ है, आप इसे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज और हिस्ट्री जैसे खंड से जोड़कर देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में, यानी कि उनके एक जीवन काल को समझने की यहाँ पर हम कोशिश करेंगे, समझने का जो है एक प्रयास यहाँ पर हम करने वाले हैं। लेकिन इस प्रयास से पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट खबर भी है, आपके लिए जो एक सूचना ये है कि दृष्टि संस्थान की ओर से रिपब्लिक डे के अवसर पर भारी छूट दी जा रही है। हमारे जो तमाम ऑनलाइन कोर्सेज हैं, तमाम जो पेन ड्राइव कोर्सेज हैं और टेस्ट सीरीज है, इन तमाम चीजों पर आपको 20 से 50% तक की छूट मिल सकती है। तो जाहिर तौर पर आपकी परीक्षा की जो तैयारी है उसमें ये पूरी छूट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट साबित होने वाली है। तो अगर आप इस पूरी छूट का लाभ उठाना चाहते हैं तो ये छूट आपको 25 जनवरी तक मिल सकती है। तो अभी दो दिन बचे हुए हैं, आप इस पूरी छूट का लाभ उठा सकते हैं। और अगर आप लाभ उठाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर्स पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इससे जुड़ा लिंक भी दिखाई दे जाएगा, तो वहां से भी आप अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। तो ये हमारी जो छूट है रिपब्लिक डे के अवसर पर उसकी बात हुई। अब हम आगे बढ़ते हैं और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि भविष्य में अगर चैनल पर कोई भी वीडियो आती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहे और कोई भी करंट अफेयर का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो आपसे छूट ना जाए। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में बात करते हैं। इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को समझने की कोशिश करते हैं। तो इनके बारे में हमने पहले ही देखा कि बिहार के राजनेता थे, जननायक कहलाते थे।
इनका जो जन्म हुआ था वो बिहार के समस्तीपुर जिले में हुआ था। एक छोटा सा गांव है, गांव का नाम अब इनके नाम पर पड़ा हुआ है। अब इस गांव का नाम है कर्पूरी ग्राम। तो इस गांव में इनका जन्म हुआ था। इसके अलावा इन्होंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में भी हिस्सा लिया और आंदोलन में हिस्सा लेते हुए 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन के हिस्से के तौर पर इन्हें जेल भी जाना पड़ा। इसके बाद 1947 में भारत आजाद होता है और आजादी के बाद उन्नीस सौ बावन में हमारा पहला चुनाव आयोजित होता है और उन्नीस सौ बावन के पहले चुनाव में ये विधायक के तौर पर चुने जाते हैं बिहार की एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से। तो यहां से इनके राजनीतिक जीवन की शुरुआत होती है। इसके बाद इन्होंने एक रिकॉर्ड ये भी बनाया कि अपने पहली बार विधायक के तौर पर चुने जाने के बाद लगातार 1988 तक जब इनकी मृत्यु हुई, लगातार ये बिहार में राजनीतिज्ञ के तौर पर, एक विधायक के तौर पर बिहार की जनता की सेवा करते रहे। हालांकि यहां पर आपको दो एक्सेप्शन देखने को मिलेगा। पहला एक्सेप्शन 1977 में आता है जब इन्हें अपनी विधायिका को छोड़ करके मेंबर, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना पड़ा था, यानी कि एमपी के लिए वहां पर चुने गए थे। तो पहला एक्सेप्शन 1977 में आता है और दूसरा एक्सेप्शन 1984 में आता है, क्योंकि 1984 में आपको याद होगा इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई थी। उनकी हत्या के बाद देश भर में जो सिंपैथी थी वो कांग्रेस के साथ थी और इसी वजह से ये अपनी सीट से चुनाव हार गए थे 1984 में। लेकिन इन दोनों एक्सेप्शंस के अलावा लगातार ये बिहार में विधायक के तौर पर काम करते रहे। बिहार में दो बार मुख्यमंत्री के तौर पर भी काम किया, एक बार उप मुख्यमंत्री के तौर पर भी काम किया, एक बार शिक्षा मंत्री के तौर पर भी काम किया। अगर आप इनके मुख्यमंत्री के कार्यकाल को देखें तो सबसे पहले मुख्यमंत्री रहे दिसंबर 1970 से जून 1971 तक, यानी कि मात्र 6-7 महीने ही इनकी सरकार चल सकी थी। इसके बाद दोबारा मुख्यमंत्री बनते हैं दिसंबर 1977 से अप्रैल 1979 तक। तो यहां पर दो साल के आसपास इनकी सरकार चली थी। तो कोई भी कार्यकाल इन्होंने अपना पूरा नहीं किया था। तो ये इंपॉर्टेंट चीज हमें यहां पर देखने को मिलती है कि कर्पूरी ठाकुर का मुख्यमंत्री के तौर पर कोई भी कार्यकाल पूरा नहीं हो पाया था। इसके अलावा एक बार बिहार के शिक्षा मंत्री भी रहे। ये शिक्षा मंत्री का जो कार्यकाल था, बतौर शिक्षा मंत्री इन्होंने 5 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ में शपथ ली थी और इनका जो कार्यकाल चला था वो अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक चला था। तो ये जो कुछ इनका राजनीतिक जीवन की हमने बात की। इसके अलावा इस पूरे राजनीतिक जीवन में बिहार का, बिहार के मुख्यमंत्री रहते हुए, बिहार के उप मुख्यमंत्री रहते हुए, बिहार के शिक्षा मंत्री रहते हुए इन्होंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए थे। जैसे कि इंपॉर्टेंट डिसीजन ये था कि सबसे पहले तो इन्होंने जो मैट्रिक परीक्षा थी, यानी कि टेंथ की जो परीक्षा थी, उसमें अंग्रेजी भाषा पहले अनिवार्य हुआ करती थी, उस भाषा को इन्होंने हटा दिया था, उसकी अनिवार्यता को हटा दिया था। तो ये पहला डिसीजन था। इसके अलावा इन्होंने बिहार में शराबबंदी भी लागू की थी, वहां पर अल्कोहल को भी बैन किया था। इसके साथ साथ उन्होंने बिहार में जो बेरोजगार इंजीनियर्स थे उन्हें सरकारी कॉन्ट्रैक्ट्स में वरीयता भी प्रदान की थी।
इससे पहले दरअसल हो ये रहा था कि बिहार में जो तमाम इंजीनियर्स थे, जो कि अनएम्प्लॉयड इंजीनियर्स थे, वो लगातार सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। इन्हीं विरोध प्रदर्शनों के चलते बिहार सरकार की ओर से तमाम जो सरकारी कॉन्ट्रैक्ट्स थे उनमें अनएम्प्लॉयड इंजीनियर्स को वरीयता दी गई, जिसकी वजह से तकरीबन पाँच से आठ हजार इंजीनियर्स को जॉब मिल सकी थी। और इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान नौ हजार से ज्यादा इंजीनियर्स और डॉक्टर्स को जो है नियुक्ति प्रदान की थी, जो कि अब तक बिहार का सबसे बड़ा आंकड़ा है। तो ये तमाम जो डिसीजंस हैं, जो तमाम कार्यवाहियां हैं, वो हमें उन्हीं के कार्यकाल में देखने को मिली थी। इसके अलावा जननायक के तौर पर वो इस वजह से भी प्रसिद्ध हुए क्योंकि उन्होंने जनता के लिए काम किया, उन्होंने आम लोगों के लिए काम किया। जैसे उनका एक बड़ा डिसीजन ये भी था कि जो बिहार में पटना राजधानी में जो आपका मुख्यमंत्री कार्यालय हुआ करता था, जो आपकी बड़ी ऑफिस बिल्डिंग थी, वहां पर जो ग्रुप डी के ऑफिसर्स थे उनको लिफ्ट यूज करने की अनुमति नहीं थी। लेकिन जैसे ही कर्पूरी ठाकुर मुख्यमंत्री बनते हैं, ग्रुप डी के कर्मचारियों को भी लिफ्ट यूज करने की अनुमति दे दी जाती है। इसके अलावा और भी ऐसे कई डिसीजन इनकी ओर से लिए गए थे जो कि खासतौर पर जनता को ध्यान में रखते हुए, गरीब जनता को ध्यान में रखते हुए लिए गए थे। तो इसी वजह से इनको बिहार में जननायक के तौर पर देखा जाता है। इसके अलावा इनका जो सबसे कंट्रोवर्शियल डिसीजन था वो था लेयर्ड रिजर्वेशन सिस्टम, स्तरीय आरक्षण प्रणाली। एक बार इस प्रणाली पर भी समझते हैं, इस प्रणाली पर भी बात करते हैं जिसको लेकर बहुत ज्यादा विवाद हुआ था और इसी प्रणाली को लागू करने की वजह से कर्पूरी ठाकुर को अपनी मुख्यमंत्री की सीट गंवानी पड़ी थी। एक बार इस सिस्टम पर बात करते हैं तो जैसे वो मुख्यमंत्री बने थे जून 1970 में उन्होंने एक आयोग का गठन किया। आयोग का नाम था मुंगेरी लाल आयोग। तो इस आयोग का प्राथमिक कार्य था कि बिहार में जो अदर बैकवर्ड क्लासेस हैं उनकी पहचान की जाए, उनसे जुड़ी जो समस्याएं हैं उन समस्याओं की पहचान की जाए। तो इस आयोग ने फरवरी उन्नीस सौ सड़सठ छिहत्तर में अपनी रिपोर्ट पेश की और रिपोर्ट में आयोग ने बताया कि बिहार में वर्तमान समय में 128 पिछड़े समुदाय मौजूद हैं, यानी कि 128 अदर बैकवर्ड क्लासेस मौजूद हैं। इसके अलावा समिति ने अपनी रिपोर्ट में एक दूसरी कैटेगरी भी शामिल की। समिति ने बताया कि बिहार में जो 128 पिछड़े समुदाय हैं इसमें से चौरानवे जो समुदाय हैं वो आपका अति पिछड़ा, अति पिछड़े समुदाय हैं, यानी एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस हैं। तो इस तरह से बिहार में हमें दो कैटेगरीज देखने को मिलती हैं। पहली कैटेगरी थी बैकवर्ड क्लास की और दूसरी कैटेगरी थी एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लास की। इसके बाद 1978 में बिहार सरकार की ओर से मुंगेरी लाल समिति की सिफारिशों को लागू किया जाता है और बिहार में हमें रिजर्वेशन का एक नया सिस्टम देखने को मिलता है। क्या सिस्टम था? तो जो टोटल आरक्षण था वो 26% के आसपास था। इसमें से तकरीबन 12% आरक्षण ओबीसी को दिया गया था, अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए था। तकरीबन 8% जो आरक्षण था वो ईबीसीज के लिए था, एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस के लिए था। इसके अलावा महिलाओं के लिए भी 3% आरक्षण की बात की गई थी और जो सामान्य वर्ग में गरीब वर्ग है, जो आपका जनरल कैटेगरी है, उसमें जो गरीब लोग हैं उनके लिए भी 3% आरक्षण की बात की गई थी।
लेकिन ये जो आरक्षण का सिस्टम था, ये सिस्टम जो आपका ओबीसीज में जो जो ऊपर वाला वर्ग था, जो प्रभुत्वशाली वर्ग था, उसको बहुत ज्यादा भाई नहीं, वो उस पूरे समूह की ओर से लगातार विरोध किया गया। इसके अलावा जो अपर कैटेगरीज के लोग थे, जो सवर्ण थे, उन्होंने भी कर्पूरी ठाकुर के इस फॉर्मूले का विरोध किया। इस फॉर्मूले को दरअसल कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूला कहा जाता है, इस पूरे रिजर्वेशन सिस्टम को। तो इस पूरे सिस्टम का बहुत ज्यादा विरोध हुआ और इसी विरोध का परिणाम रहा कि अंततः कर्पूरी ठाकुर को अपनी सीट जो है छोड़नी पड़ी। तो ये हमने स्तरित आरक्षण सिस्टम की भी बात कर ली है। यहाँ पर कर्पूरी ठाकुर का जो जीवन था वो हमने उस पूरे जीवन पर हमने चर्चा कर ली है। अब एक बार हम भारत रत्न पर भी बात कर लेते हैं, इसके बारे में भी समझ लेते हैं। तो भारत रत्न की जो शुरुआत होती है भारत में, वो शुरुआत की गई थी 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को। हमारे जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनकी ओर से इस पूरे अवार्ड की शुरुआत की गई थी। ये अवार्ड जो है भारत का सबसे इंपॉर्टेंट सिविलियन अवार्ड है, भारत में नागरिकों को दिया जाता है जो बहुत बेहतर काम करते हैं। और 1954 में ही पहली बार ये अवार्ड प्रदान भी किया गया था। पहली बार ये जो अवार्ड मिला था वो तीन लोगों को मिला था और तीनों लोग भारत की सबसे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज में से एक हैं। इसमें पहला नाम है आपका सी राजगोपालाचारी, इसके अलावा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सर सी वी रमन। तो इन तीन लोगों को सबसे पहले इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। लेकिन यहाँ पर जब उन्नीस सौ चौवन में इस अवार्ड की शुरुआत हुई थी तो ये अवार्ड केवल उस समय उन लोगों को दिया जाता था जो लोग जीवित हैं। लेकिन 1955 में, यानी कि शुरुआत के एक ही साल बाद, यहाँ पर स्ट्रक्चर में थोड़ा बदलाव होता है और मरणोपरांत भी सम्मान दिए जाने का जो प्रावधान है उसको शामिल कर लिया जाता है। यानी कि 1955 के बाद से ये अवार्ड जो है वो मरणोपरांत भी दिया जा सकता है। इसके अलावा आपको याद होगा कि 2013 में क्रिकेट के गॉड कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था और वो पहली बार था कि जब भारत रत्न किसी खेल से जुड़े व्यक्ति को दिया जा रहा था। तो 2013 के बाद से खेल से जुड़े किसी व्यक्ति को भी भारत रत्न दिया जा सकता है। इसके अलावा पुरस्कार में मिलता क्या-क्या है? पुरस्कार में आपको एक प्रमाण पत्र मिलता है, एक सर्टिफिकेट मिलता है। इसके अलावा आपको एक पदक दिया जाता है जो कि आपका वो एक पदक मिलता है और पदक के साथ साथ आपको कोई धनराशि नहीं मिलती है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर कि इस पदक के साथ आपको किसी भी तरह का मॉनेटरी अमाउंट नहीं मिलता है। अब पदक किस तरह का दिखता है एक बार हम उसको देख लें तो पदक जो है वो आपका कुछ इस तरह का दिखाई देता है। तो ये आपका पदक है, पदक में आपको यहाँ पर भारत रत्न दिखाई दे जाएगा। तो ये पदक मिलता है, इसके अलावा एक सर्टिफिकेट मिलता है और सर्टिफिकेट के साथ कोई भी मॉनेटरी अमाउंट नहीं मिलता। इसके अलावा किसी विशेष साल में केवल तीन लोगों को ही इस अवार्ड से सम्मानित किया जा सकता है। तो अधिकतम जो अवार्ड मिलता है वो केवल तीन लोगों को मिलता है, तीन से कम मिल सकता है लेकिन तीन से ज्यादा नहीं दिया जा सकता।
इसके अलावा ये जो अवार्ड दिया जाता है ये ज़रूरी नहीं है कि हर साल दिया जाए, क्योंकि आपको याद होगा कि जो पिछला अवार्ड मिला था वो 2019 में प्रसिद्ध गायक और संगीतकार भूपेन हजारिका को दिया गया था। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। इसके अलावा ये जो अवार्ड है ये आपका भारतीय नागरिकों के साथ साथ जो विदेशी नागरिक हैं जो बेहतर काम करते हैं उन्हें भी दिया जा सकता है। जैसे मदर टेरेसा को दिया गया है और भी ऐसी कई पर्सनालिटीज हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है जबकि वो भारत से संबंधित नहीं थे। तो ये हमने इस अवार्ड की बात की। इसके अलावा अवार्ड के साथ साथ क्या-क्या लाभ मिलते हैं एक बार उसकी भी बात कर लेते हैं। तो अगर आपको भारत रत्न मिलता है तो सबसे पहले तो आप वीवीआईपी कैटेगरी में आ जाते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी बन जाते हैं। इसके अलावा रेलवे में आपको मुफ्त यात्रा की सुविधा मिलती है, कभी भी आप रेलवे से ट्रैवल करिए आपको मुफ्त यात्रा करने को मिलेगी। इसके अलावा जो भी सरकारी कार्यक्रम होते हैं उन सरकारी कार्यक्रमों में आपको आमंत्रित किया जाता है, वहां पर आप शामिल हो सकते हैं और आपको एक स्पेसिफिक जगह भी दी जाती है वीआईपी सेक्शन में। इसके अलावा जिस व्यक्ति को ये अवार्ड मिलता है उसे डिप्लोमेटिक पासपोर्ट मिलता है और डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के अपने अलग फायदे होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके लिए ताउम्र हवाई यात्रा भी फ्री रहती है, तो आप रेल यात्रा भी फ्री में कर सकते हैं, आप हवाई यात्रा भी फ्री में कर सकते हैं। लेकिन ये सब करने के लिए आपको सबसे पहले कोई महान काम करना होगा, तब जाकर के आपको भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है। तो भारत अगर आपको फ्री हवाई यात्रा करनी है तो सबसे पहले कोई महान काम करना शुरू करिए। तो ये आज हमने भारत रत्न के लाभ की बात कर ली है। अब अंत में इस पूरे विषय से जुड़े एक सवाल पर भी चर्चा हो जाए। तो हमारा जो आज का सवाल है वो आपसे पूछता है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को पहले भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया था, यानी किस व्यक्ति को पहला भारत रत्न नहीं मिला था। हमारे ऑप्शन है option A C Rajagopalachari, option B doctor Rajendra Prasad, option C doctor Sarvepalli Radhakrishnan, option D sir C V Raman. तो ये जो सवाल है बहुत आसान सा सवाल है, अगर आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आसानी से सवाल के जवाब को लिख सकते हैं। तो वीडियो को एक बार अगर आप जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो वीडियो को थोड़ा सा रिवाइज करिए और रिवाइज करने के बाद आप इस सवाल के जवाब को ढूंढने की कोशिश करिए। चलिए यहाँ पर वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं आपसे कल। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।